वाड़ी स्थित कोले लेआउट में एक निवासी किराएदार के घर का गैस लीक होने से सिलेंडर में आग लगी थी, जिस कारण से निवासियों में अफरा तफरी मच गई। गैस लीक होने के कारण सिलेंडर आग से लथपथ हुआ था, जिससे सिलेंडर ब्लास्ट होगा ऐसा भयभीत वातावरण हो चुका था। प्राप्त क्षेत्र की जानकारी के अनुसार बुधवार 20 मई के रात को सवा दस बजे के दौरान वाड़ी स्थित कोले लेआउट निवासी घर मालक किशोर पाटिल इनके घर पर ऊपर मछले पर किराएदार युवक सचिन ज्ञानेश्वर बोरकुटे अपने कमरे में अकेला था। सचिन कमरे में रात को खाना बना रहा था। उसी दौरान किराएदार युवक सचिन को सिलेंडर से गैस लीक होने का समझ में आया। उसने झांक कर देखा तो गैस लीक होने से सिलेंडर में आग पकड़ चुकी थी। कम वक्त में सिलेंडर में आग इतनी भड़की थी कि तुरंत नियंत्रण कर पाना नामुमकिन था, परंतु किराएदार सचिन के हौसले की दाद देनी चाहिए। उसने तुरंत गैस से रेगुलेटर पाइप को बाहर निकाला और आग में लगभग सिलेंडर को बाहर दहलीज में ले आया। उसने ब्लैंकेट को भिगाकर सिलेंडर में लपटने की कोशिश की, जिससे आग नियंत्रित हो सके, परंतु आग नियंत्रित न होने का दिखाई दे रहा था। उसने तुरंत ऊपर मसले से सिलेंडर बाजू के खाली प्लॉट में फेंक दिया। उसके समय सूचकता और हौसले के कारण बड़ी दुर्घटना टल गई। हमारे प्रतिनिधि ने घटनास्थल से तुरंत वाड़ी नगर परिषद के कर्मचारी धनंजय को सूचना दी। पाँच मिनट के अंदर दमकल दस्ता घटनास्थल पर पहुँच गया। आग से लथपथ सिलेंडर को पानी मारकर शांत किया गया, मगर सिलेंडर का गैस लीक होना बंद नहीं हुआ। कुछ समय बाद लीक बंद हुआ तो उसे निवासी क्षेत्रों से दूर दमकल कर्मियों ने रखा, जिस कारण से बड़ी दुर्घटना टल गई। यदि यह गैस सिलेंडर ब्लास्ट हो जाता तो बड़ी घटना हो सकती थी, जिस कारण से जान की हानि भी तो हो जाती थी, मगर किराएदार सचिन एवं दमकल कर्मियों के हौसले से यह बड़ी घटना टल गई। दमकल दस्ते से धनंजय गोतमोर, चालक नितेश वघारे, कार्तिक शहानी, लकी सोनकर, इंद्रजीत इरपाती, इन्होंने समय पर आग को नियंत्रित ला लिया था। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।